उत्रखन की मुख्यमंत्री पुश्कर सिंग धामी ने विपक्ष पर निशाना साथते हुए कहा कि एक तरफ पिया मोदी के नित्रतु में हम सब समर्पित होकर बीजेपी के लोग काम कर रहे हैं वहीं दूसरी ओर कॉंग्रेस केवल और केवल अपने व्यक्तिगत लालच के हित में पड़ी हुई है 2014 से पहले हर एक दिन घोटाला होता था उस समय भस्ता चार की बाविश होती थी लेकिन पिछले 10 सालों में पिया मोदी के नित्रतु में एक भी घोटाला नहीं हुआ जहां एक तरफ आगणी मोदी जी के नित्रतु में हम सब समर्पित होकर भारती जन्ता पार्टी के लोग काम कर रहे हैं वहीं दूसरी और कांग्रेश केवल और केवल अपने ब्यक्तिकर हिद के लालत में पड़ी हुई है आपको याद होगा 2014 से पहले किस प्रकार देश के अंदर हर एक दिन कोई घबला होता था किसी दिन घोटाला होता था कोई ने कोई घरस्टाचार का मामला आता था भाई और भैनों ब्रस्टाचार की बारी सुच समय होती थी लेकिन आजणी मोदी जी के 10 परसों के कालगंड में एक भी घोटाला नहीं हुआ एक भी ब्रस्टाचार का मामला नहीं आया क्योंकि आजणी मोदी जी ने प्रधार मंत्री बनते ही कहा था ना तो मैं खाओंगा ना मैं किसी को खाने दूँगा